अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करूंगी chicken bhuna masala बनाने की रेसिपी और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। chicken bhuna masala बनाने के लिए हमने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले लिए हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है बीस काली मिर्च और हमने यहाँ पे हाफ़ टी स्पून लिया है सौंफ, हाफ़ टी स्पून लिया है जावित्री, एक टीस्पून लिया है हमने ज़ीरा, दो छोटी इलायची ली है, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और तीन हमने लौंग लिए हैं। और हमने यहाँ पे लिया है छः साबुत लाल मिर्चें, तीखा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और दो टीस्पून हमने लिया है नारियल का बुरादा और एक टीस्पून हमने लिया है खसखस। और बस इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हमें, हमने जो भी चीज़ें लिया है इन सबको हमें भूनना है। तो पैन लेंगे, इसमें बड़ी इलायची, दालचीनी, लौंग, छोटी इलायची और काली मिर्च पहले डालेंगे और इसे डालने के बाद हम इसे पंद्रह से बीस सेकंड तक भून लेंगे और फ्लेम को हम बिल्कुल लो रखेंगे। और बीस सेकंड भुनने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे साबुत लाल मिर्चें और ज़ीरा, सौंफ और जावित्री। और इसे डालने के बाद दस सेकंड तक हम इसे भी भून लेंगे। और दस सेकंड के बाद अब हम इसमें डाल देंगे खसखस और डाल देंगे इसमें नारियल का बुरादा। और इसे डालने के बाद इसे भी हम हल्का सा भून लेंगे। तो ये हमने भून लिया है और आप देख सकते हैं कि इसका कलर भी चेंज हो गया है, चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है मसालों की भुनने की। तो, तो अब हम इसे ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसको निकाल के इसका फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि हमने जो लिया था मसाले उसे हमने पीस लिए हैं, फाइन पाउडर हमने तैयार कर लिया है। तो बस इसे अब हम निकाल लेंगे और ये हमारा मसाला बिल्कुल तैयार है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में लिया है तीन बड़े चम्मच तेल और तेल बिल्कुल अच्छे तरीके से गर्म है तो इसमें हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे। तो दो तेज़ पत्ता हम डाल देंगे और एक टुकड़ा दालचीनी का डालेंगे, दो छोटी इलायची और एक लौंग डाल देंगे। और इसे डालने के बाद हम इसे बीस सेकंड तक फ्राई कर लेंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे चिकन। हमने यहाँ पे पाँच सौ ग्राम लिया है चिकन और चिकन को डालने के बाद अब हम इसे जो है हल्का सा भूनेंगे। तो फ्लेम को हम मीडियम हाई रखेंगे और मीडियम हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक हम चिकन को भूनेंगे। चिकन के कलर को चेंज होने जाने तक हम इसे भूनेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं चिकन का कलर चेंज हो चुका है, ये भुन चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट तीन टीस्पून। और अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद भी हम इसे दो से तीन मिनट तक बिल्कुल हाई फ्लेम पे भुनेंगे।
तो अब ये भुन चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे ये मसाला जो हमने तैयार किया था। और मसाले को डालने के बाद इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। और अब हम इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। और अब हम इसे ढक करके पकाएंगे। मसाले से तेल अलग हो जाए तब तक हम इसे ढक करके लो मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। तो पाँच मिनट हो चुका है और अब हम इसे खोल करके चेक कर लेंगे। और ये आप देख सकते हैं कि मसाले से तेल बिल्कुल अच्छे तरीके से अलग हो चुका है, मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो बस इसे हम मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे फ्राइड अनियन। हमने दो मीडियम साइज़ की प्याज को फ्राई करके लिया है, इसे हम इसमें डाल देंगे। और इसे डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आप इसी तरीके से बनाइएगा, बहुत मज़े का बनेगा। और प्याज को डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। हमने एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था और उसको मिक्सर जार में डाल के पीस लिया और इसे हम इसमें डाल देंगे। टमाटर को पीसते वक्त पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा, सिर्फ टमाटर को ही पीस करके लीजिएगा। और इसे डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं पानी डाल रही हूँ और पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और पानी को डालने के बाद फ्लेम को बिल्कुल तेज़ करेंगे और पानी को अच्छे तरीके से खौलने देंगे। तो ये आप देख सकते हैं पानी अच्छे से खौल रहा है। तो इस टाइम पे हमने इसमें डाल देना है तीन हरी मिर्चें बीच से कट की हुई और इसे डालने के बाद मिलाएंगे। और अब हम जो है चिकन को ढक करके पकाएंगे। चिकन के गलने तक हम इसे ढक करके पकाएंगे और फ्लेम को हम लो रखेंगे। तो चिकन को पकते हुए अभी 12 मिनट हो चुका है। तो अब हम इसे खोल करके चेक करेंगे। और ये देखिए चिकन जो है हमारा बिल्कुल अच्छे तरीके से अब पक चुका है और पानी भी इसमें से बिल्कुल अब अच्छे से खुश्क हो चुका है और हमारा जो चिकन है ये तैयार है। लास्ट में इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून धनिया की पत्ती बारीक कट की हुई और इसे डालने के बाद हम इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। और बस लीजिए हमारा chicken bhuna masala अब बन करके तैयार है। तो बस अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे अब हम निकाल लेंगे। तो दोस्तों आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।